प्रश्न आया, इस सारे संघ को चला कौन रहा है? कॉमन सा प्रश्न है, रोज आएगा, क्योंकि भूल गए लोग कि संघ कैसे चलते हैं, दूसरों के संघ को देख के भी नहीं नहीं समझ पाते। संगठनों की आदत है तो संगठन का तो मालिक होता है, संगठन का तो एक रजिस्टर्ड ओनर होते हैं, कई सारे होते हैं। तो संघ का सीधा सा आंसर बनता है, संघ का मालिक संघ होता है। बस इतना ही बोलना है कि संघों के मालिक संघ ही होते हैं। संघ का मालिक संघ, Sangh by the Sangh, for the Sangh, of the Sangh. जैसे संविधान होता है, संघ के द्वारा संघ के लिए संघ का, इतना सा आंसर इसका होता है। कल हमने पूरे भारत में एक दिन की बुद्ध पूर्णिमा मनाई। मौसम बहुत बढ़िया था, खासतौर से नॉर्थ इंडिया के अंदर मौसम का बड़ा असर होता है। हमारे लोग अभी इतने डेडिकेटेड नहीं है कि बिना मौसम के भी खूब धूमधाम मचाएं। मौसम अगर अच्छा होता है तो लोग घूमने भी आ जाते हैं और कार्यक्रम बढ़िया हो जाता है। इसलिए हमारे जितने भी संगठनों के लोग हैं जो कार्यक्रम लगाते हैं वो संडे को लगाते हैं, क्योंकि संडे को छुट्टी होती है, वर्किंग डे में नहीं आ सकता, उसकी मजबूरी हो सकती है और डेडिकेशन भी कम होता है। और संडे में भी सारे लोग नहीं आते, बहुत सारे अपने काम करते हैं। तो कल का दिन बहुत बढ़िया रहा, टेम्परेचर ऐसा रहा जैसे मार्च का महीना चल रहा हो। लोग धूप सेकने और घूमने के हिसाब से और बढ़िया पूरे देश में धूमधाम से एक दिन का बुद्ध कार्यक्रम, बुद्ध उत्सव बहुत धूमधाम से मना। महाराष्ट्र के अंदर तो बड़ा पैशन होता है, पैशनेट लोग होते हैं, बहुत एक तरह से डेडिकेटेड लोग होते हैं। वहाँ तो कई कई हफ्ते तक बुद्ध की पूर्णिमा और बाबा साहब का बर्थडे चलता है। पर हमारे इधर अभी कल्चरल मूवमेंट बहुत कम है और पॉलिटिकल मूवमेंट ज़्यादा है, इसलिए इधर लोगों में थोड़ी दिक्कत है। महाराष्ट्र के या उधर के लोग इधर आएंगे और इधर के लोग उधर जा जाएंगे तो दोनों बातें पूरी हो जाएंगी। जो सबसे अहम सवाल है वो ये है कि सब लोगों ने जो बुद्ध पूर्णिमा मनाई, पर किसी भी वक्तव्य में, किसी भी भाषण में, जो बड़े-बड़े मंचों पे, छोटे-छोटे मंचों पे सैकड़ों मंच लगी, हजारों मंच लगी, भाषण देने वाले लोगों की संख्या कम पड़ जाती है इस दिन, खासतौर से 14 अप्रैल को, 14 अप्रैल के बाद संडे को और बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन या कोई 26 नवंबर या कोई दिन वैसा आता है। बहुत सारे भाषणों का अध्ययन किया, और सभी लोगों ने बुद्ध के गुणगान, बुद्ध का रूप, बुद्ध का चरित्र, बुद्ध का चर्या, बुद्ध का काम, धम्मपद, बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग, अट्ठांगिक मार्ग, बुद्ध के panchseela, बुद्ध के त्रिशरण, इन सब के बारे में बोला। पर किसी ने भी ये नहीं बताया कि बुद्ध खत्म कैसे हो गए। आखिर इतनी बड़ी जो सभ्यता थी, इतनी बड़ी जो कल्चर थी, इतनी बड़ी जो संखार था, जिसको आज संस्कृति बोलते हैं, पुराने समय में हम संखार बोला करते थे, इतना बड़ा जो संखार था, इतना बड़ा सब कुछ जो पूरे ईरान से लेके अफ़गानिस्तान से लेके और भूटान और इधर श्रीलंका, थाईलैंड, बर्मा, चीन का कुछ हिस्सा, नेपाल, आज का अफ़गानिस्तान, आज का बांग्लादेश, आज का पाकिस्तान, ये सारे के सारे हिस्सों में जहाँ ये कल्चर, जहाँ ये संखार, जहाँ ये संस्कृति, जहाँ ये सभ्यता, जहाँ ये सिविलाइजेशन ये दौड़ती थी और जिसका नाम समण कल्चर, समण सभ्यता या समण सिविलाइजेशन थी, आखिर उसके इतने बड़े प्रचारक, इतने बड़े जानकार जिनको समण बुद्ध बोला करते थे, उनकी इस विचारधारा का, उनकी इस संखार का या संस्कृति का, कल्चर का या सभ्यता का नाम तक भी बदल दिया, ये कोई नहीं बताता। सब लोगों ने पूजा की, पाठ की, फूल चढ़ाए, अगरबत्ती जलाई, धूपबत्ती जलाई। ठीक है, क्योंकि अभी ट्रांजिशन पीरियड है, लोग समझ रहे हैं, तो दूसरी जो कल्चर है उसको देख के अपनी कल्चर को डेवलप करने की कोशिश करते हैं। तो जब कोई कल्चर आसपास होती है, कोई संखार आसपास होता है, तो उस संखार के जो संखारे हैं वो आ जाते हैं, क्योंकि अपने का पता नहीं और जो दूसरा है पर सिस्टम अपना है, क्योंकि कम से कम संत अपना है, गुरु अपना है, समण बुद्ध है। तो ये संतुष्टि रहती है कि चलो अपने घर में आए, अभी अगर पूजा पाठ भी कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, समझ जाएंगे कि पूजा कैसे करते हैं, पाठ कैसे करते हैं, असली पूजा क्या है और पूजा का मतलब क्या है। पर विद्वानों से ये उम्मीद नहीं की जा सकती। जो विद्वान हैं, जो विद्वान सारे के सारे हैं, उनको तो ये बताना चाहिए कि अभी हम अगर धम्म के क्षेत्र में या बुद्ध की समण कल्चर के क्षेत्र में या अपनी सभ्यता को हम दोबारा से <clears throat> बाहर निकाल रहे हैं और बढ़ रहे हैं, तो इसके सेफ्टी गार्ड, इसके सुरक्षा के जो नियम हैं वो भी साथ-साथ हमें बताते रहना चाहिए। और उसके लिए ज़रूरी है कि पहले कैसे हमारा पतन हुआ और पहले कैसे हम ख़त्म हुए, उसकी जानकारी हमको दुरुस्त तरीके से होनी चाहिए।
साहित्य उठाओगे तो साहित्य में ये लिखा हुआ है कि जिसके प्रचारक, जिसके प्रसारक, यानी जो प्रचार और प्रसार करते हैं, वो अगर ख़त्म हो जाते हैं तो वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। यानी जिसका हम एडवर्टाइजमेंट करना बंद कर दें, जिसका हम प्रोपोगंडा करना बंद कर दें, जिसकी हम किसी भी हालत में जो उसका ब्रॉडकास्टिंग है उसको बंद कर दें या लो, लोगों को बताना बंद कर दें या उस बात को ना फैलाएँ तो वो ख़त्म हो जाती है। ये एक नियम है और ये ठीक बात भी है, पर ये एक कारण है। एक कारण से इतनी बड़ी सभ्यता का विनाश नहीं हो सकता, इतनी बड़ी सभ्यता ख़त्म नहीं हो सकती। कारण बहुत सारे रहे हैं। सबसे पहले ये देखना है कि आखिर जो ये सभ्यता है, जो ये संखार है, जिसको संस्कृति बोलते हैं, ये कल्चर है, इस कल्चर को क्यों ख़त्म किया गया? क्यों ये सारे समण संत, जितने भी समण संत हैं, चाहे वो बुद्ध हैं, चाहे वो कबीर हैं, चाहे वो रविदास हैं, चाहे जो भी हैं, या आज के समय भी जो लोग जागरूक हैं, कौन लोग हैं जो उनके प्रचार प्रसार को रोकते हैं या उनकी बात, इतनी उनकी बातों को बदल के बताते हैं? कौन है जो उनके आश्रमों को और उनके जो उनके मठ हैं या जो उनके डेरे हैं उनको ख़त्म कर देते हैं? ये जब तक आप ये जानेंगे नहीं कि वो लोग क्यों करते हैं तो आपको कौन का पता नहीं चलेगा। सबसे पहले ये देखें कि क्यों करते हैं, क्या कारण है। इस पूरे भारत के अंदर जो समण सभ्यता या समण संखार, समण कल्चर या जिसको समण संस्कृति, संस्कृति शब्द हमारा नहीं है पर बोला जाता है क्योंकि आपको समझ में तभी आएगा, पर संखार को संस्कृति बोलते हैं। दरअसल संखार का जो असली मायने है वो पाली के अंदर कल्चर है और जो संस्कृति है वो संस्कार कत होता है, जिसका संस्कार किया जा सके, इसलिए वो शब्द ठीक नहीं है, बदला हुआ शब्द है, तो संखार या कल्चर इस्तेमाल करें। तो उस संखार में है क्या और कौन लोग हैं जो उसको बदलते हैं और कैसे उसको बदलते हैं? तो जाहिर सी बात है कि पूरे सिस्टम के अंदर जहां व्यक्ति सुख और सुविधा चाहता है, विकास चाहता है, तो किन्हीं लोगों का सुख, विकास और सुरक्षा खत्म हो रही होगी इस सभ्यता से, इस कल्चर से, इस संखार से, इन लोगों से, तो उन्होंने इसको बदला। ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है क्योंकि जिसका नुकसान नहीं होगा वो क्यों हिलेगा, जिसका नुकसान नहीं होगा वो क्यों एक्ट करेगा। तो किसी का नुकसान होता है हमारी सभ्यता से, हमारी कल्चर से, पहली बात। फिर इसको ख़त्म कैसे किया जाता है, क्योंकि जब नुकसान हो रहा है तो जाहिर सी बात है कि इसको लोग ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो कैसे ख़त्म किया? ख़त्म करने के बहुत सारे तरीके हैं।
आप दो चीज़ें ख़त्म करिए, सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। आप जो नागरिकता है, नागरिकता जिसको बाद में सभ्यता बोलने बोलने लगे, नागरिकता सभ्यता, हम नागरिकता इस्तेमाल करते हैं, सभ्यता भी करते हैं ताकि समझ में आए, सिविलाइजेशन। और आप उसकी जो कल्चर है, जो संखार है, जिसको वो संस्कृति बोलते हैं, उसको ख़त्म कीजिए। अगर ये दो चीज़ ख़त्म हो जाती हैं तो सारे लोग ख़त्म हो जाते हैं। जो सभ्यता या सिविलाइजेशन है, या जो हम इसको बोलते हैं नागरिकता, ये वो चीज़ आती है जिसमें व्यक्ति रहता है, काम करता है, उसका शहर, उसकी सड़क, उसका जंगल, उसका मैदान, उसका घर, उसके जो भाषा है, बोलचाल है, जो वो इस्तेमाल करता है, जो वो बनाता है, ये वो सारी चीज़ें हैं जो बाह्य रूप से, बाहरी रूप से वो इस्तेमाल करता है या उसमें रहता है। वो वातावरण वगैरह सब चीज़ हो सकती है, नदी नाले सब, जो महल वहल बनाता है वो सारे। और जो उसके अंदर चेंज होता है, यानी कि जो मनुष्य है, मनुष्य लगातार अपने आप को बदलता रहता है, उसकी जो मन के अंदर जो चीज़ें आती हैं, राग द्वेष, वो बदलती रहती हैं। उस बदलने के हिसाब से वो अपने व्यवहार को बदलता है, उसको संखार बोलते हैं। बहुत सारे संखार हों तो उनको संखारा बोलते हैं। ये जो संखार शब्द है ये शंख से बना हुआ है, या ये कहें कि संखार जब होता है तो बाद में शंख कहते हैं। शंख वही है साधारण जो आप बजाते हो, जो आप देखते हो सफ़ेद रंग का, पर यहाँ शंख का मतलब ये है कि जो अपने आप को लगातार धीरे-धीरे बदलता रहता है और बना लेता है और बड़ा करता रहता है। क्योंकि शंख जो के अंदर जो जीव होता है वो लगातार कैल्शियम इकट्ठा करता रहता है। आप उसको चार दिन बाद देखोगे तो वो थोड़ा और बढ़ जाएगा, चार दिन बाद देखोगे और बढ़ जाएगा, रोज़ देखोगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये बढ़ कहाँ से रहा है, पर वो धीरे-धीरे बढ़ जाता है। उसी से श्रृंखला बना है, यानी श्रृंखला जो है शब्द है, शंखलिका या श्रृंखला, उसी को बाद में श्रृंखला बोलते हैं। यानी लगातार लगातार कोई चीज़ होती रहती है तो उसको श्रृंखला सीरीज बोलते हैं। और उसी से संख्या बना हुआ है, संख्या बोलते हैं। संख्या का मतलब संख्या एक दो तीन चार पाँच, यानी लगातार एक दूसरे से जुड़ी हुई है। श्रृंखला का मतलब चैन होता है, एक से एक जुड़ी हुई। वही जो लगातार लगातार बढ़ती रहती है, बदलती रहती है चीज़, उसी से संखार शब्द बना है और उसी से संखारा। ये संखारा शब्द पाली साहित्य का और पुराने शब्दों का सबसे मारक, सबसे ज़बरदस्त और सबसे टेक्निकल वर्ड है। जो लोग बुद्ध की vipassana करेंगे, बुद्ध के द्वारा डेवलप vipassana करेंगे या पाली पढ़ेंगे और पाली में अपना मन पढ़ेंगे और अपना शरीर पढ़ेंगे, विज्ञान पढ़ेंगे, उसमें ये संखारा आता है। क्योंकि संखारा संखार जो होते हैं वो लगातार बनते रहते हैं। जैसे <coughs> अभी हमने कुछ खाने का मन किया तो संखार बन गया, फिर कुछ पीने का मन किया तो संखार बन गया, अलग टर्म है एक। पर वो जो लगातार हम चेंज होते रहते हैं उसी से संखार से ही बाद में इसको कल्चर को संस्कृति नाम दिया गया। संस्कृति नाम हमारा नहीं है, पाली का नहीं है, ये झूठा नाम है। एक तो इसमें आधा रह है और दूसरा ये बदला हुआ है ताकि जो संखार शब्द है वो खत्म हो जाए। <coughs> तो संखार शब्द खत्म हो गया और संस्कृति शब्द चल रहा है, इसमें चल गया। आपने देखा होगा कि एक शब्द चलता है संस्करण। ये संस्करण किताबों में बहुत आता है, चौथा संस्करण, पांचवा संस्करण, छठा संस्करण। ये पाली के अंदर संखरण है शब्द, ओरिजिनल शब्द है संखरण, यानी कि संखरण का मतलब है मरम्मत कर दी गई। जो संखर शब्द बोलते हैं <coughs> इसका मतलब है बदलना, और जो संखरण है इसका मतलब इसका जो रेस्टोरेशन है, इसका बदलाव है, वो कर दिया गया है। इसलिए जब हम कहते हैं दूसरा संस्करण है, संखरण है, इसका मतलब पहले वाले को मरम्मत कर दिया गया, पहली वाली जो किताब है उसको मरम्मत कर दी गई। एक होता है संखारोती। संखारोती का मतलब होता है मरम्मत करता है, रेस्टोरेशन करता है, संखारोती। इसी को बाद में संस्कारित बोला गया कि ये संस्कारित है, यानी कि इसकी मरम्मत हो गई। हमारा जो शब्द है, जो शब्द है समण, इसको संस्कारित या संखारुत किया गया, संखारोती इसकी हुई तो इसको श्रमण से समण कर दिया गया। तो किसी को अगर ख़त्म करना हो, उसकी जो संखार है, उसकी कल्चर है, उसको ख़त्म करना हो, या उसके सभ्यता को ख़त्म करना हो, जो उसकी सदियों से उसका रहन सहन, खान पीन, बोलचाल, भाषा लगातार चलती आ रही है, उसका शहर, उसका गांव, उसकी मढ़ैया, उसकी कोठी, उसकी बंगला, इन सबको अगर तहस नहस करना हो तो सबसे पहले उन शब्दों को ही ख़त्म कर देना चाहिए जिन शब्दों से उनकी पहचान होती है। मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, अगर मेरे को ख़त्म करना हो तो सबसे पहले मेरे नाम को ख़त्म करना चाहिए। जब मेरा नाम ही रहेगा तो एक आइडेंटिटी जो मेरी सोसाइटी के अंदर है वो ख़त्म हो जाएगी। कौन मुझे जानेगा, कौन मुझे पहचानेगा? मेरा जो ये आवाज़, मेहरा चौरा, ये जो भी कुछ है, ये सब नाम से आता है। जैसे ही मेरा नाम किसी के जहन में आता है, दिमाग में आता है, वो मेरा चेहरा, मोहरा, नाक, चश्मा, बाल, कान, बोलने का, आवाज़ का फ्रीक्वेंसी, मेरा शरीर, लंबाई, चौड़ाई, या जो मैंने बोला, जो बताया, क्या मूवमेंट है, क्या नहीं, वो सब, मैं कहाँ रहता हूँ, क्या खाता हूँ, क्या पीता हूँ, वो उसको सारा का सारा आइडेंटिफाई हो जाता है सिर्फ एक नाम से ही। यानी नाम ख़त्म कर दोगे तो आप पहचान नहीं सकते कि मैं कौन हूँ। किसी को जब तक नाम नहीं बताओगे कि हमारा समण संघ क्या है, उसके दिमाग में समण संघ नहीं आएगा। तो समण शब्द को ही ख़त्म कर दोगे, समण संघ को ही ख़त्म कर दोगे तो पूरी सभ्यता ख़त्म हो जाती है, नष्ट हो जाती है।
इसलिए ये काम उन्होंने किया और इस काम के लिए उन्होंने साम, दाम, दंड, भेद, छल, कपट, यानी समझौता करके दाम देकर, साम माने समझौता, दाम माने पैसा देकर खरीद कर, दंड माने उसको डराकर या उसको मारकर या पीट कर, भेद माने उनमें आपस में ऊंच नीच का, छोटे बड़े का अंतर करके, छल माने धोखा, यानी कि कोई भी आदमी कहे कुछ और करे कुछ, धोखा, और कपट माने कि सामने बिल्कुल आंखों के सामने अपनी कही बात को मुकर जाए, कपटी एकदम, ऐसा कपटी कि अभी आंखों के सामने तुरंत का तुरंत हाथ में <coughs> उसके में दो सेब हैं, उससे पूछो कितने सेब हैं तो कहते कि मेरे हाथ में एक भी सेब नहीं है। ऐसा कपटी जो आंखों के सामने बदल जाए। ये जो षट यंत्र हैं, यानी छह तरह के जो प्रकार हैं, यंत्र माने होता है तरीके, मशीन, ये छह तरह की जो मशीन है, छह तरह की जो बातें हैं, इनको षड यंत्र बोलते हैं। और इनको इस्तेमाल किया गया पूरी पूरी सभ्यता और पूरी पूरी जो कल्चर है, संखार है, उसको नष्ट करने में। समझौता किया गया, जहां मार नहीं सके वहां समझौता किया गया। हम भी आपके हैं, हम भी इस कल्चर को जानते हैं, हम भी इस कल्चर में हैं, हम भी आपके संतों को नमन करते हैं, हम भी आपके संतों का फ़ोटो लगाते हैं, हमारे ही संत हैं, सारे मनुष्य बराबर हैं, आपके संत ने ऐसा कहा है, आपके संत ने बहुत बड़ी बात कही है, आपके संत के लिए हम ये करेंगे। ये जो समझौते वाली बात है, और फिर उसमें यह है कि आप हमारे भी मानो, हमारे गॉड को भी मानो, हमारी जो चीज़ें उनको भी मानो, हम आपके मानते हैं। <coughs> इससे कल्चर नष्ट हो जाती है, क्योंकि आपने अपनी सही बात के साथ साथ में दूसरे की गलत बात भी मान ली। दो तरह की कल्चर मिक्स नहीं हो सकती, एक जिसके अंदर गॉड है और एक जिसके अंदर गॉड नहीं है। ये दो तरह की अलग अलग कल्चर है पूरी दुनिया में, ये मिक्स नहीं हो सकती, ये बिल्कुल अलग रहेंगी, सेपरेट रहेंगी। दूसरा जो आता है दाम आता है, यानी कि खरीद कर। आप हमारी बात मान लो, हमारे संतों को मान लो, हमारे गॉड को मान लो, हमारी तरह रहना सहना शुरू करो, हमा-, हमारा जय जयकार करो, हम इसके बदले में आपको पैसा देंगे। तो पैसा दे के, दाम दे के उसको अपने विचारों में बदला जाता है, तो उसके अपने विचार ख़त्म हो जाते हैं जिसके पास पैसा दिया जाता है, वो फिर अपना विचार नहीं बोल सकता। ये ठीक ऐसे है जैसे आज के समय जो कोई व्यक्ति किसी राजनीतिक पार्टी का आदमी होता है और वो अपनी पार्टी बदले और उसको पैसा मिल जाए, तो फिर वो पहली वाली जो राजनीतिक पार्टी की विचारधारा है उसके बारे में नहीं बोल सकता, क्योंकि उसने पैसा ले लिया। अगर पैसा ले लिया तो नहीं बोल सकता। बहुत सारे लोगों ने अपने मत बदले। जब अंग्रेज आए तो लोगों ने मत बदल के ईसाई हो गए क्योंकि उनको पैसा मिल गया। जब यहाँ मुस्लिम आए तो मत बदल के यहाँ मुस्लिम हो गए क्योंकि उनको पैसा मिल गया।
ये सुविधाएँ मिली या पैसा मिला या कोई पद मिला या पोस्ट मिला, वो सारी बातें कुछ ना कुछ हो सकती हैं अपने फ़ायदे के लिए। तो साम हुआ, दाम हुआ, दंड हुआ। दंड में जब आदमी को ये कहा जाता है कि हम तुझे छोड़ेंगे नहीं, तुझे मार देंगे, तुझे पीट देंगे, तेरा ये सामान छीन लेंगे, तेरी ये सुविधा छीन लेंगे, तेरा ये पद छीन लेंगे, तेरा ये अधिकार छीन लेंगे, तेरी ये सारी बातें छीन लेंगे, हम तुझे करने नहीं देंगे, तू यहाँ आ नहीं सकता, जा नहीं सकता, बैठ नहीं सकता, उठ नहीं सकता, खा नहीं सकता, पी नहीं सकता, रह नहीं सकता, तालाब को छू नहीं सकता, ज़मीन पर चल नहीं सकता, थूकेगा भी नहीं, झाड़ू भी नहीं। ये जो दंड की जो चीज़ें होती है उसमें आदमी जो टूट जाते हैं वो अपनी सभ्यता, अपनी कल्चर को छोड़ देते हैं, अपनी नागरिकता को छोड़ देते हैं और दूसरे की व्यक्ति की मान लेते हैं कि जिंदा तो रहें कम से कम। तो साम, दाम, दंड और उसके बाद आता है भेद। भेद के अंदर व्यक्ति के मनुष्य जो व्यक्ति होता है उसके मन को करप्ट किया जाता है। उसको कहा जाता है देखो ये छोटा है, ये बड़ा है, ये काला है, ये गोरा है, ये पहला है, ये बाद का है, ये अच्छा है, ये ख़राब है। इस तरह से उसके दिमाग में भ्रम पैदा किए जाते हैं और उसमें अंतर डाला जाता है और लोगों में अंतर डाल के उनको तोड़ा जाता है। इससे व्यक्ति अपनी सभ्यता, अपनी कल्चर, अपनी नागरिकता वो सबको छोड़ देता है और दूसरे के भ्रम में फंस जाता है और भाई भाई के दुश्मन हो जाते हैं। उसके बाद आता है छल। छल के अंदर जो व्यक्ति होता है वो उसको छलता है, कोई भरोसा दिलाता है और <coughs> भरोसा दिलाने के बाद उस भरोसे को तोड़ देता है, अपना प्रॉमिस पूरा नहीं करता। मैनिफेस्टो में कुछ और लिखेगा जैसे चुनावों में होता है, पर करता कुछ और है। भाषणों में कुछ और बोलेगा पर करता कुछ और है। प्रॉमिस कुछ और करेगा, वायदा कुछ और करेगा, पर करता कुछ और है। तो ये जो कहते कुछ है और करते कुछ है, इसको छल बोलते हैं। और ये छल वाले जो लोग लोग होते हैं, कहते हैं वो छलिया है, छल गया। तो ऐसे लोग छलनी होते रहते हैं, छलते रहते हैं, उनमें छेद होते रहते हैं और वो धीरे धीरे खत्म होते रहते हैं, उनकी सभ्यता भी सारी सारी खत्म हो जाती है। और आखिर में आता है कपट, यानी कि आँखों के आँखों के सामने ही वो आपकी सभ्यता को बिल्कुल मानने से इनकार कर देंगे और अपनी श्रेष्ठ बताएँगे, अपनी नागरिकता श्रेष्ठ बताएँगे और आप कुछ भी कहते रहो वो आपकी बात को, सही बात को नहीं मानेंगे। इन छः के छः जो यंत्र हैं इनको कैसे इस्तेमाल किया गया, इनको कैसे चीज़ें पूरी पूरी करके पूरी सभ्यता और पूरी कल्चर को न नष्ट किया गया, इसके एक एक उदाहरण, एक एक चीज़ें बिल्कुल स्पष्ट स्पष्ट आपको दिखाई देती चली जाएँगी। भारत के अंदर जो लोग आए, जैसे मुग़ल आए, तो मुग़लों ने जो भी बाहर से आता है वो सब तरह के हथियार आजमाता है, चाहे वो मुग़ल हों, चाहे वो अंग्रेज हों, चाहे वो पोर्चुगीज हों, चाहे वो पहले वाले जो तेरह प्रकार के लोग आए वो हैं, या अभी और भी जो लोग कोई आएगा वो हैं, वो सब यही काम करते हैं क्योंकि उनको जिंदा रहना है और जिंदा रहने के लिए उनकी संख्या ज़्यादा रहनी चाहिए और बाकी की जो संख्या है वो कम रहनी चाहिए।
इसलिए बुद्ध की जो सभ्यता और बुद्ध के जो कल्चर या बुद्ध के जैसे संतों की, समण संतों की, समण धम्म की, क्योंकि समण धम्म के अंदर समण बहुत सारे संत आते हैं, उसमें बुद्ध भी आते हैं, उसमें कबीर भी आते हैं, उसमें रविदास भी आते हैं, उसमें चोखा मेला भी आते हैं, नामदेव भी आते हैं, सतनामी भी, गुरु घासीदास भी आते हैं, उसमें बिरसा मुंडा भी आते हैं। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने फाइट किया, उनकी संख्या हज़ारों में है, नाम गिने नहीं जा सकते क्योंकि उनके इतिहास मिटाए हुए हैं, पर वो लाखों की संख्या में पैदा हुए और लाखों की संख्या में वो लड़ते हैं और काम करते हैं। तो उनको हटाने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए ये सारी की सारी चीज़ें वो लगातार लगातार इस्तेमाल करते रहते हैं। और जब वो सारी चीज़ें लगातार इस्तेमाल करते रहते हैं तो ये सभ्यताएँ और ये जो कल्चर हैं ये ख़त्म हो जाती हैं, इनका पता भी नहीं चलता। और जब इनका पता नहीं चलता तो लोग इस सभ्यता और कल्चर वाले जो रिच लोग थे वो गरीब हो जाते हैं और उनको इस बात का भी अंदाज़ा नहीं होता कि वो कितने, उनकी कल्चर, उनकी नागरिकता, उनकी सभ्यता कितनी महान थी और कितनी बड़ी थी। पर समय बदलता रहता है, जैसे कूड़े के दिन बदलते हैं और कूड़ा भी कुछ सालों में पलट जाता है, वैसे ही सभ्यताएँ भी आती जाती रहती हैं, कल्चर भी आती जाती रहती हैं। इससे घबराना नहीं चाहिए। पर यह होता तभी है जब आप सारे के सारे इकट्ठे हो जाओ। अगर आप इकट्ठे हो जाते हैं, अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं तो बेशक हमको अपनी पुरानी सभ्यता याद हो या ना हो, बेशक हमको अपनी पुराना संखार, पुरानी नागरिकता, पुराना कल्चर याद रहे या ना ना रहे, पर जैसे इकट्ठे होते हैं, ये प्रकृति का नियम है कि दिमाग अपने आप उन चीज़ों को याद दिला देता है। अगर हम बुद्ध के धम्म की भाषा में कहें तो जितने भी जीवों से हम बने हैं, जितने भी जीवों से बन के हम मनुष्य बने हैं और आज मनुष्य हैं, उन सब की मेमोरी, मेमोरी कार्ड या मेमोरी चिप हमारी बॉडी के अंदर ट्रांसफ़र होती रहती है, चलती रहती है। पर वो अनुभव के रूप में होती है। अनुभव के रूप में ऐसे कि हमने जितने अनुभव लिए हैं वो अनुभव दर्ज होते रहते हैं शरीर में, और लास्ट वाला जो जीव बनता है, यानी जैसे मैं इस समय हूँ तो मेरे पुराने जितने भी बॉडी जैसे जैसे डेवलप हुई है उसके सारे के सारे अनुभव दर्ज रहते हैं, वो मुझे पता रहते हैं। इसलिए जो बच्चा पैदा होता है और जब बच्चा बड़ा होना शुरू होता है तो आप देखो कि बच्चों को कुछ बातें ऑटोमेटिक पता रहती हैं कि उसको माँ का दूध पीना है और अगर उसे दूध नहीं मिलेगा तो उसे रोना है, ये उसे कौन सिखाता है, क्योंकि ये उसके जीन में चल के आता है, पहले से आता है, ये बुद्ध ने बताया हुआ है। इसलिए सारी मेमोरी हमारी ऑटोमेटिक खुल जाती है। पर वो खुलती जब हैं जब आप तीन बातों से मुक्त हो जाओ। तीन बातें कौन सी हैं? तीन बातें हैं कि सबसे पहले आप इस बात से मुक्त हो जाओ कि आपको खाना इकट्ठा करना है। जिस व्यक्ति को पूरे दिन रात ये चिंता रहती है कि उसको शाम का रोटी कहाँ से मिलेगी और उसको सुबह की रोटी कहाँ से मिलेगी, वो चिंतन नहीं कर सकता, वो सोच नहीं सकता, वो अपनी मुक्ति का रास्ता नहीं खोज सकता, उसका दिमाग आगे नहीं चलता। इसलिए भूख सबसे पहला जो बेसिक इंस्टिंक्ट है, यानी जो पहली ज़रूरत है, जिसको पहली प्राकृतिक ज़रूरत है मनुष्य की या जानवर की, वो है खाना। उसको खाना चाहिए। खाना मिलने के बाद में शरीर को रिपेयर करना होता है, तो दूसरी चीज़ है उसको आराम चाहिए, उसके शरीर को रेस्ट चाहिए, चाहे भले सोए या सोए या ना सोए, पर शरीर उसका स्थिर रहे। जैसे बुद्ध कभी सोते नहीं थे, बुद्ध की आंख नहीं बंद होती थी, पर बुद्ध सिंहासन में लेटते थे क्योंकि उनको अपने शरीर को रिपेयर करना होता था। और शरीर जब रुक जाता है तो उसकी सेल्स अपने आप को मरम्मत कर लेती हैं और वो शरीर ठीक हो जाता है। और तीसरी चीज़ चीज़ है मनुष्य के लिए और जानवर के लिए कि वो अपना रिप्रोडक्शन करे, यानी खाना मिल गया, उसका शरीर आराम कर गया, रिपेयर कर गया, तो अब उसकी चिंता रहती है कि उसका जो अस्तित्व है वो बना रहे, और अस्तित्व बने रहने के लिए उसके जैसे और जानवर या उसके जैसे और लोग आएँ, और वो रिप्रोडक्शन करता है। तो जब रिप्रोडक्शन करता है तो और बच्चे पैदा होते हैं। ये उसकी तीन बेसिक इंस्टिंक्ट हैं जो उसे चाहिए। और जो मनुष्य होता है उसकी एक चौथी इंस्टिंक्ट और भी है, और वो ये है कि उसको मानसिक आज़ादी चाहिए। बाकी सबको तो शारीरिक आज़ादी चाहिए, जितने भी जानवर हैं जो भी हैं, पर मनुष्य को शारीरिक के साथ साथ मानसिक आज़ादी भी चाहिए। ये मानसिक आज़ादी वाला जो मैटर है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जिसको, जिसके मन को गुलाम बना बना देते हैं उसकी सारी चीज़ गुलामी में चली जाती है। तो ये सारी सारी चीज़ें अगर आपकी हैं तो तो आप संघ के बारे में सोच सकते हैं, समण धर्म के बारे में सोच सकते हैं, संतों के बारे में सोच सकते हैं, पर अगर आपकी सारी चीज़ें ये छीन ली जाएं फिर आप किसी काम के नहीं बन सकते। यही हुआ, जो धम्म हमारा गया, जो हमारा समण संघ हमारा गया, या जो हमारी समण सभ्यता या समण कल्चर या समण नागरिकता है वो हमारी गई। उसका कारण ये था कि हमारी जो स्थिति है वो धीरे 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 करके यहाँ तक आ गई कि हमको मरे हुए जानवर के मांस के ऊपर डिपेंड रहना पड़ा। और ये एक दिन में नहीं हुआ है, ये कई सौ सालों में हुआ है और लगातार दूसरे लोगों के प्रयास से हुआ। प्रयास तो सभी करते हैं, अपने बेटरमेंट के लिए सभी प्रयास करते हैं, इसका ना बुरा मानना है ना अच्छा मानना है। इस बात की दुहाई नहीं देती है कि मनुष्य ने मनुष्य के साथ क्या किया। ये वॉर के अंदर, युद्ध के अंदर ये बातें नहीं चलती। जब युद्ध होता है और लड़ाई होती है तो वहाँ ये नहीं देखा जाता कि मनुष्य मनुष्य के साथ क्या कर रहा है। जब मामला सुख का, सुविधाओं का और बिना मेहनत करे खाने पीने का है तो वहाँ आदमी के अंदर जानवर वाले सारे गुण निकल आते हैं बाहर, वो सब अंदर होते हैं मौजूद। इसलिए बुद्ध ने बताया है कि राग और द्वेष का पुतला होता है मनुष्य, उसके अंदर सारे व्यवहार होते हैं।
तो ये सारी चीज़ें छीनी गई। ये सारी चीज़ें छीनने के लिए ये छह हथियार अपनाए गए, साम, दाम, दंड, भेद, छल, कपट। इनका उद्देश्य ये था कि हमारा खाना ख़त्म हो जाए तो हमारा शरीर ख़त्म हो जाएगा। अगर हमारा शरीर ख़त्म हो जाएगा तो हमारे अंदर स्वस्थ मन नहीं होगा, स्वस्थ मस्तिष्क नहीं होगा, तो हम चिंतन मनन नहीं कर पाएंगे, तो हम कुछ कर ही नहीं सकते। बुद्ध का भी पहला यही नियम था। उन्होंने भी ये देखा कि अगर मैं मर ही गया तो किसको बुद्ध, बुद्धत्व प्राप्त होगा, किसको धम्म मिलेगा, फिर तो शरीर खत्म हो जाएगा, इसलिए पहले शरीर को बचाओ। तो शरीर को बचाने का प्रयास पहले किया और जिनके शरीर नहीं बचते हैं वो कोई चिंतन मनन नहीं कर सकते। इसलिए अधिकतर हमारे लोगों की हालत ऐसी है कि उनको ये नहीं पता कि वो हैं क्या और क्या नहीं है, उनको ये नहीं पता कि वो मनुष्य हैं या जानवर हैं, क्योंकि उनको इस स्थिति में पहुंचा दिया गया है और वो बहुत धीरे करके पहुंचाया है। पर जिन लोगों को ये जानकारी हो गई है कि अब हम मरने वाले हैं, हमारे बच्चे मरने वाले हैं, या हमारी स्थिति फिर वही आने वाली है जो हमारी पहले थी, हमारा खाना लगभग छीना जा चुका है, हमारा जो खाने मिलने के संसाधन थे वो काम से होते हैं, हमारे पास काम होगा तो हमको पैसा मिलेगा और पैसा मिलेगा तो हमें खाना मिलेगा, पर काम ही छीन लिया है तो काम नहीं मिलेगा तो पैसा कैसे मिलेगा। जो काम हम करते थे वो सिर्फ एक काम हमारा था कि हमको फ़िलहाल में नौकरियां मिलती थीं, सरकारी नौकरियां वो ज़्यादा अच्छी थीं, प्राइवेट नौकरियां ठीक हैं पर उनमें ज़्यादा नहीं मिलता, उनमें शोषण होता है। इसके अलावा हमारे पास में और कोई संसाधन अभी है नहीं। वो नौकरियां हमको मिलती थी आरक्षण से। आरक्षण नहीं हटाया क्योंकि चुनावी कार्यक्रम हो सकता है, चुनाव में फ़र्क पड़ जाएगा वोटों का, इसलिए आरक्षण तो रखा, पर जो जहां नौकरी मिली थी जिन डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंटों में, विभागों में, वो सरकारी डिपार्टमेंट और विभाग बेच दिए, इसलिए आरक्षण है पर नौकरी नहीं मिलेगी। हमारे पास में खेत खलियान नहीं है, हमारे लोग उसमें मजदूरी करते हैं, बेगारी करते हैं, पिटते हैं, मारे जाते हैं। किसी के खेत में घुसते हैं तो वहाँ घास काटते हैं, घास काटने की वजह में बड़ी बड़ी कीमतें देनी पड़ती हैं हमारी माताओं बहनों को, बहुत सारी दिक्कत हमारी वहाँ होती है। हमारा व्यापार छोटे शहर में नहीं चल सकता क्योंकि वहाँ जात के आधार पर चलता है और वो लोग जात के आधार पर व्यापार को स्वीकार नहीं करते, ना ही वहाँ चल पाता है। हमारे पास में कोई इंडस्ट्री नहीं है, हमारे कोई इंडस्ट्री के मालिक नहीं है, अगर हैं भी तो कहीं हम लेबर ही हैं और लेबर का शोषण होता है। बारह घंटे काम और हमको बारह घंटे काम के अंदर कुछ नहीं मिलता जो हम आगे का पेट भी भर सकें पूरा, या अपने मन मस्तिष्क को ठीक कर सकें या शरीर को ठीक कर सकें। हमारे पास में कोई ऐसा धार्मिक रास्ता नहीं है कि हम दुनिया के बाकी buddhist कंट्री हैं उनसे मिलके उनसे मदद मांग सकें या उन देशों के अंदर हम नौकरी कर सकें, क्योंकि हम बिखरे हुए लोग हैं। और राजनीतिक पार्टियां हमारी हजारों हैं, उन राजनीतिक पार्टियों का वोट इतना बटा हुआ है कि वो बार्गेनिंग नहीं कर सकती, वो किसी की किसी के हाथ पैर जोड़ के कुछ सीटें तो मिल सकती हैं उनको, पर हमें कोई फ़ायदा उसका हुआ नहीं। ये सारे अधिकार हमारे चले गए और चले क्या गए, ये पूरा एक सिस्टम काम करता है। ये सिस्टम काम करता है कि हमको खाना नहीं मिलना चाहिए। अगर खाना मिलेगा तो हमारा दिमाग चलेगा, खाना मिलेगा तो हम फिर मुक्ति के रास्ते की तरफ सोचेंगे, तो खाना नहीं मिलना चाहिए। और ये पूरी दुनिया का नियम होता है, इसलिए इसका अच्छा बुरा नहीं मानना है, इसके लिए फाइट करना है। आप किसी को दोष दो और ये कहो अरे इसने किया, इसने किया, इसने किया, उसका काम है, वो अपने लिए लड़ रहा है, हमको अपने लिए लड़ना चाहिए। हम दूसरे को दोष दे के और अपनी कमियां छुपाते रहें, उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। जो करता है वो करता है। जो लोग बहुसंख्यक होते हैं वो हर चीज़ के मालिक होते हैं। जो संघ में रहते हैं, जिनकी संख्या ज़्यादा होती है, उनकी इंडस्ट्री भी होती है, उनका देश भी होता है, उनकी ज़मीन भी होती है, उनका सेना भी होती है, उनकी पुलिस भी होती है, उनके सरकारी दफ्तर भी होते हैं, उनके प्राइवेट दफ्तर भी होते हैं, उनके सब होते हैं। और जो लोग बिखरे रहते हैं उनका सब कुछ भी होते हुए भी सब कुछ छिन जाता है, जैसे हमारा छिन गया सारा सारा। और ये ऐसे नहीं छिना है, किसी ने छीना होगा ज़बरदस्ती, कोई तलवार की ढाल पे या कैसे, कुछ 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 घटनाएं होंगी, पर पैसा दे के बाकायदा खरीदा गया है। हमारी ज़मीनें जो ली ली गई हैं, कुछ के फर्जी साइन अंगूठा करा के ले लिए गए होंगे, पर अधिकतर छोटी मोटी रकम दे दा के भगा दिया गया है। ऐसी रकम जो हमने मांगी नहीं पर ज़बरदस्ती दे दी गई, ताकि हम ये ना कह सकें कि हम हमारे साथ कोई जाती हुई है। ये सिस्टम चलता है, पूरी दुनिया में चलता है। इसलिए यहाँ जो तरीके हैं और जो बताए जाते हैं बुद्ध को ख़त्म करने के, उनको कोई नहीं बताता कि बुद्ध की सभ्यता, बुद्ध की कल्चर या समण धर्म की या समण संघ की या समणों की जो सभ्यता है, समणों की जो नागरिकता है, समणों के जो नगर थे, वो नगर से शहर के कोनों तक कैसे आ गए, कोई नहीं बताता इस बात को। और कोई बताता इसलिए नहीं है क्योंकि अगर बताएगा तो काम करना पड़ेगा, खाली भाषण देना बड़ा आसान है। इसलिए समण संघ के अंदर ये बातें बाद में बताई जाती हैं। पहले कहा जाता है कि भाई आप इकट्ठे हो जाओ, क्योंकि इन सारी बीमारियों का एक इलाज है बस, और वो है इकट्ठे रहना। कोई व्यक्ति कितना भी विद्वान हो, वो बहस कर सकता है कि जी इकट्ठे होकर कैसे जीतेंगे। तो हम उससे एक ही बात पूछते हैं कि ये बताओ कि जो तुम काम करोगे क्या उसके लिए इकट्ठे होने के लिए नहीं कहते हो क्या? तो वो चुप हो जाता है। अरे तुम राजनीतिक पार्टी की बात करोगे, तुम करोगे कि ताला चाबी खुलेगा, राजनीतिक सारे अधिकार मिलेंगे। हम मना नहीं करते इस बात से, सारे सारे अधिकार तो नहीं मिलते पर कुछ अधिकार मिल जाएंगे। तो राजनीतिक ताले चाबी खोलने के लिए तो तुम्हें बहुत सारी चाबियाँ चाहिए, बहुत बड़ा संघ चाहिए, बहुत सारे लोग चाहिए। बिना अपने लोगों के कैसे ताला खोलोगे? अगर इकट्ठे नहीं होगे, संगठित नहीं होगे तो क्या करोगे? हजारों ताले चाबी बना रखे हैं तुमने, हजारों पार्टियां बना रखी हैं, सब अपना अपना ताला चाबी खोलने में लगे पड़े हैं। कोई राजनीतिक पार्टी ये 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 नहीं कहती कि हम बड़े मूर्ख लोग हैं, हमने इतने सारे ताले बना दिए, इतने सारे चाबी बना दिए। हर राजनीतिक पार्टी का आदमी यही कहता है कि सारे तालों की चाबी राजनीति है। अरे ये क्यों नहीं कहते कि तुम इतने मूर्ख लोग हो कि तुमने इतने सारे ताले बना दिए हैं कि किस किस की चाबी खोले और किस किस के ता, ताले खोले, ये तो बताओ, और इससे होना क्या है। अरे एक ताले की चाबी और एक ताले तो खोलना था, पर ये कभी नहीं कहते कि एक ताला खोलना और एक चाबी, क्योंकि ये कहेंगे तो अपनी पार्टी बंद करनी पड़ेगी, तो अपना धंधा बंद करना पड़ेगा, इसलिए सारे चुप रहते हैं। एक भी बार कोई ये नहीं कहता अरे ये जो ताले चाबियाँ बहुत सारे हो गए हैं, इन ताले चाबियों को सबको लोहे को पिघला के एक ताला चाबी बनाओ, इन सारे राजनीतिक पार्टियों की एक पार्टी बनाओ, कोई नहीं कहता। इतने मक्कार लोग हैं, आधी बात बताते हैं आधी खा जाते हैं, और हम इतने मूर्ख हैं कि पूछते नहीं उनसे भाई कौन सा ताला खोलना है, कौन सी चाबी खोलनी है, पहले डिसाइड तो कर लो कौन इसका मालिक है कौन नहीं है। ये समस्या लगातार बनी रहती है। वैसे ही कल जो हमारा धम्म का कार्यक्रम हुआ, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली जापान से, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली कोरिया से, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली चीन से, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली जर्मन में इतने buddhist हैं उनसे, हमको कोई मदद नहीं मिलने वाली अमेरिका के अंदर इतने buddhist हैं उनसे। दुनिया में बड़े रिच buddhist हैं, इतनी रिच कल्चर है, इतना पैसा है, इतनी इंडस्ट्री है उनके पास में। जापान में तो आदमी नहीं है काम करने वाले, वहाँ नौजवानों की संख्या बड़ी कम हो गई है, उनको नौजवान चाहिए, उनको buddhist नौजवान मिल जाए तो अच्छी बात है, पर हमारी कल्चर ही नहीं है। हमारा तो सारे के सारे जो धम्म के कार्यक्रम लगे वो चंदे तक सीमित हैं बस। एक कार्यक्रम कर लिया, कोई दसवां कर रहा है, कोई ग्यारहवां कर रहा है, कोई सातवां कर रहा है, कोई आठवां कर रहा है, नंबर बना रहे हैं, काउंटिंग कर रहे हैं। अरे मैंने तो तुमने बुद्ध का काम कौन सा किया? अगर ये लड़कों को रोजगार नहीं मिले, अगर तुम सब इकट्ठे होके पूरी दुनिया से अपना रिलेशनशिप नहीं बना पाए, तो डॉक्टर Ambedkar का सपना कहाँ पूरा हुआ? डॉक्टर Ambedkar ने आपको बताया कि ये धम्म आपका है, इस देश का धम्म है और पूरी दुनिया में गया हुआ है। पूरी दुनिया के धार्मिक लोग अपना उधार चुकाने के लिए भारत की तरफ देखते हैं कि भारत के कुछ लोगों की मदद की जाए, पर किसकी करें, वो कहाँ करें? यहाँ तो सारा टुकड़ों में बटा हुआ मामला है, आपस में लड़ रहे हैं, एक सिस्टम नहीं। जब नागपुर में डिसाइड हुआ कि एक शहर एक बुद्ध और एक वंदना होनी है, तो कोई करने को तैयार नहीं है, सब अलग-अलग ही करेंगे, अलग-अलग काम करेंगे। बस इतना ही उनका तुष्टिकरण है, इतना ही सेटिस्फेक्शन है कि हमने एक कार्यक्रम लगाया, अब अगले साल फिर लगाएंगे, इस बार हमारा दसवां, अगली बार हमारा ग्यारहवां, फिर हमारा बारहवां, और बहुत बढ़िया कार्यक्रम हुआ इस बार, तो बहुत बढ़िया ऐसा भाषण हुआ और ये हुआ और वो हुआ और ये फोटो और ये वीडियो, और बस एक दिन का बुद्ध और उसके बाद में काम खत्म हो गया। ये, ये बुद्ध का कल्चर नहीं है, ये बुद्ध की सभ्यता नहीं है। बुद्ध की सभ्यता तीन सौ पैंसठ दिन की है। जो बुद्ध का कल्चर है वो तीन सौ पैंसठ दिन का है और वो पूरी दुनिया का है, पर पूरी दुनिया में तो हम गए नहीं, और जाएं कैसे जब तक इकट्ठे नहीं होंगे? बाहर वाले लोग किससे बात करें, किसके जाएं? वो बाहर वाले लोगों के पास मीडिया जाता है, वो परेशान हो जाते हैं, अरे हर आदमी अलग अलग काम कर रहा है, ना तो भिक्खु संघ है और ना ही कोई उपासकों का संघ है, तो उपासक संघ नहीं, भिक्खु संघ नहीं, तो कैसे काम करें? ये समस्याएं लगातार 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 चलती रहती हैं। ठीक ऐसे ही हमारा पूरी सभ्यता और पूरी कल्चर उस समय ख़त्म की गई।
और उसको ख़त्म करने के लिए सारे के सारे साम दाम दंड भेद छल कपट लगाए गए, पर कोई इसको मनन करने को तैयार नहीं, कोई इसको कहने को तैयार नहीं। कैसे कहेगा कि बुद्ध के इतने सारे टुकड़े हैं तो कैसी बुद्ध पूर्णिमा है? कैसे कहेगा कि डॉक्टर Ambedkar के इतने सारे टुकड़े हैं तो काय का डॉक्टर Ambedkar की जयंती है? कैसे कहेगा कि इतने सारे समणों के टुकड़े हैं तो कौन सी समण कल्चर को हम आगे बढ़ा रहे हैं? कैसे कहेगा कि सारे मूल निवासी हैं तो मूल निवासी अलग अलग क्यों हैं? कैसे कहेगा कि अगर बहुजन बहुजन रट रहा है तो फिर बहुजन है कहाँ, ये तो सारे सारे अल्पजन अल्पजन हैं। ये बातें कहने के लिए कोई तैयार नहीं है। सब अपनी अपनी पीठ थपथपाते हैं, चार पैसे चंदे के इकट्ठे करते हैं, उनको खर्च कर मारते हैं, चार फोटो करते हैं और उनको संतुष्टि हो जाती है रात को कि हमने बहुत बड़ा काम किया। और यही संतुष्टि हमारी मौत का कारण होती जा रही है। एक समय ऐसा आने वाला है कि जब हमारे सारे सारे लोग बेरोजगार होने वाले हैं। अभी पाँच साल के अंदर महानगरों के अंदर जो मोटरसाइकिल स्कूटर ठीक करने वाले जो मिस्त्री हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि अब ईवी आ गया है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल आ गया है और उसके अंदर इंजन नहीं होता। कारें अब आ गई हैं महानगरों के अंदर जिसके अंदर इंजन नहीं होता, सिर्फ एक मोटर होती है और वो <coughs> रिप्लेसमेंट में जाती है, यानी मोटर ख़राब हुई वो ठीक नहीं होती, वो दूसरी लगेगी। तो मिस्त्री और मैकेनिक का काम ख़त्म हो जाएंगे। तो ये जो लाखों करोड़ों जो मिस्त्री और मैकेनिक हैं छोटे छोटे, इनका क्या होगा? कोई इनके लिए योजना नहीं है। अभी दुकानें सारी सारी बंद हो रही हैं, दुकान वाले दुकान जाने, हमारे लोगों की ज़्यादा दुकान नहीं है, पर हमारा भी काम लगभग ख़त्म है जो सरकारी कर्मचारियों का था, क्योंकि मशीनें आ गई हैं, कंप्यूटर आ गए हैं और नौकरियां लगभग सारी ख़त्म हैं। तो हमारे लड़के क्या करेंगे? हमारे लोगों को रोज़गार कौन देगा? हमारे लोगों की तो एजुकेशन भी ख़त्म कर दी है। हायर एजुकेशन हमको मिलती नहीं, जो टेक्निकल एजुकेशन है वो करोड़ों रुपए में हो गई है जो टेक्निकल है, और जो एजुकेशन हमको मिल रही है उससे तो चपरासी का पहली बात तो नौकरी नहीं चपरासी की, और दूसरी बात वो मिलेगी भी नहीं, और कितने लोगों को मिलेगी और क्या करेंगे? तो वो काम क्या करेंगे? पहले तो वो कुम्हार का काम करते थे तो बर्तन बनाते थे, चमड़े का काम करते थे तो बेल्ट बनाते थे, बैग बनाते थे, जूता बनाते थे, नाई अपना हेयर कटिंग का काम करते थे, कपड़ा बुनने वाले कपड़ा बुनते थे, सिलने वाले सिला करते थे, धोने वाले धो धोआ करते थे, जो घोड़े पालने वाले घोड़े पालते थे, जो रथ चलाने वाले रथ चलाते थे। पहले ये सारे काम मनुष्य करते थे, अब ये सारे काम मशीनें करती हैं और मशीनों की जो जानकारी है बनाने की और इंडस्ट्री की वो हमारे पास है नहीं, हम तो मैन्युफैक्चर हैं ही नहीं। तो इतने सारे लोगों का जो यहाँ लाखों करोड़ों समण लोग हैं उनका क्या होगा? अभी एक महामारी आई कोविड की, उसमें साठ सत्तर लाख साफ हो गए। साठ सत्तर लाख जो लोग थे साफ हुए हैं, मर गए हैं, वो लोग बच जाते अगर उनका संग होता, अगर वो इकट्ठे होते तो वो अपने अपने डॉक्टरों से फ़ोन करके पूछ लेते कौन से हॉस्पिटल में जाना है, क्या दवाई लेनी है, क्या करना है। पर कोई संसाधन नहीं, कोई सिस्टम नहीं, कोई एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं, कोई जानते नहीं, कोई पहचानते नहीं। अगर फिर कोई आपदा आ गई तो कैसे करोगे? साठ सत्तर लाख फिर मर गए, फिर फिर मर जाएंगे। तो मरने के लिए ही काम करना है तो फिर करना क्या है? पर अगर जिंदे रहने के लिए करना है तो काम सबको करना पड़ेगा।
जब तक संघ में सारे लोग काम नहीं करेंगे तब तक बात नहीं बनेगी, क्योंकि मैंने शुरू में बताया था by the Sangh, for the Sangh, of the Sangh. सबका संघ है, सबके लिए है, सबके द्वारा है। तो इसका मतलब काम सबको करना पड़ेगा। यहाँ दस बीस लोग काम नहीं करेंगे, हर व्यक्ति को काम करना पड़ेगा। तो जिंदा रहना है तो संघ में काम करना है, और अगर जिंदा नहीं रह रहना है तो फिर तो कहीं जाके मरो, कोई कोई पूछने वाला है नहीं। मरने वाले की क्या बोले, वो तो भूखा मर जाओ, बिना दवाई के मर जाओ, बिना पढ़े मर जाओ, बिना काम के मर जाओ, डिप्रेशन में मर जाओ, जैसा वैसे मर जाओ, पर जिंदा जो है उसको तो ये साबित करना पड़ेगा कि वो जिंदा है। और साबित करने के लिए कोई लठ लेके कहीं जाना नहीं है, कोई रैली नहीं करनी है, कोई कहीं धरना प्रदर्शन नहीं करना है, कहीं डिमांड नहीं करनी है, कोई सरकार भी नहीं बनानी है, कोई ताला चाबी भी नहीं खोलनी है, कोई किसी मत में किसी धर्म में भी नहीं जा जाना है, कहीं कुछ नहीं करना है, सिर्फ इकट्ठे होना है, सिर्फ इकट्ठे होना है। और इकट्ठे होने का जो आज का संसाधन आपके पास है वो सिर्फ संघ है, क्योंकि संघ वो डेमोक्रेटिक सिस्टम है जिसके अंदर आपकी सुनी जाएगी, आपकी बातें यहाँ रख सकते हो, आप जो काम करना चाहो वो काम कर सकते हो, आपके अधिकार यहाँ सुरक्षित हैं, आपका विकास यहाँ सुरक्षित है जैसे पहला था। इसीलिए संघ का जो प्लेटफॉर्म है या जो संघ है वो सबसे बड़ा होता है। उनतीस लाख संगठन है हमारे, पर उनतीस लाख संगठनों के होते हुए भी हमारा कोई अधिकार बचा नहीं। और जब हमारा कोई अधिकार बचा नहीं तो हम यकीन किस पे करें? पर संघ के पुराने समय में जो संघ था उस संघ में हमारे सारे अधिकार बचे। उस संघ ने हमको चक्रवर्ती सम्राट अशोक बनाया। उस संघ ने हमारी सभ्यता को, हमारी कल्चर को, हमारी नागरिकता को पूरा तरह से सुरक्षित रखा, फिक्स करके रखा। उसी संघ की कल्चर की वजह से, उसी संघ के तरीके की वजह से, उसी संघ के संखार की वजह से हम आज तक जीवित हैं। उसी संघ के, उसी जो जितने भी हमारे श्रमण महापुरुष रहे हैं उन्हीं की बातों से और सेम बात रही है, आज तक हम जिंदा हैं। <clears throat> और वही जो समण संत हैं जो डॉक्टर बाबा साहब के नाम से यहाँ आए, उन्होंने भी वही सिद्धांत दिए और सारे सिद्धांत वो देके वही संविधान में उन्होंने लिखे और वही संविधान पास हुआ और वही संविधान भारत में लागू हुआ। उस संविधान से हमें सारे राइट मिल सकते हैं, सारी चीज़ें मिल सकती हैं, पर उसके लिए आपको संविधान की वो शर्त माननी पड़ेगी जिसमें संविधान ये कहता है कि दिखाओ अपनी संख्या भारी और ले जाओ अपने अधिकार सारे। तो आपको अपनी संख्या दिखानी पड़ेगी और संख्या संगठनों में नहीं है। संगठन कोई सा भी अपनी संख्या नहीं बताता और वहाँ संख्या है भी नहीं, और वो संगठन खुद एक दूसरे के दुश्मन है। उनतीस लाख संगठन है, उनसे बात नहीं बनने वाली है। अगर बात बनेगी तो खुद के इकट्ठे होने से बनेगी। और हम कब इकट्ठे हुए थे? जब दो अप्रैल अट्ठारह को हमारा अधिकार चला गया, उस समय हम इकट्ठे हुए। उस समय ना कोई नेता आया, ना कोई संगठन आया, ना कोई मंत्री आया, ना संतरी आया, ना सरकार आई, ना ही कोई धम्म आया, ना ही कोई धम्मिक आया, ना ना ही कोई संत का अलग आदमी आया, पर सारे आए।
सारे संतों के लोग आए, सारे मठों के लोग आए, सारे जितने भी आम आदमी हैं सब आए, अलग-अलग भाषा के लोग आए, अलग-अलग जाति के आए, अलग-अलग वर्ग आए, पर जाति छोड़ के आए, वर्ग छोड़ के आए, अपना धर्म छोड़ के आए, अपना मत छोड़ के आए, अपना अहम छोड़ के आए, अपना वहम छोड़ के आए, अपना ईगो छोड़ के आए और सड़क पे आगे इकट्ठे तो हुए थे। कौन सा कहीं पे उन्होंने गोलियाँ चलाई, कौन सा, बल्कि लोगों ने उनके इकट्ठे होने की ताकत पे उनके ऊपर गोलियाँ चलाई। अरे ये इकट्ठे हो गए, इनको अपनी ताकत का एहसास हो गया, अरे हाथी जाग गया, अरे शेर जाग गया, अरे ये लोग जाग गए, अगर ये समण लोग सारे जाग गए, डर गए लोग। तो डरे डरे हुए लोगों ने हमारे निहत्थे लोगों पे गोलियाँ चलाई, पर हमारा काम बन गया। फिर हमको एक रास्ता पुराना याद आ गया कि अगर हम चार घंटे के लिए इकट्ठे हो सकते हैं तो हमारा एक अधिकार बचता है, अगर हम परमानेंट इकट्ठे हो जाएंगे तो हमारा कोई अधिकार जाएगा ही नहीं। फिर हमने आंख उठा के देखा कि बाकी लोग क्या कर रहे हैं, तो हमने ये देखा कि बाकी लोगों ने संघ बना रखे हैं। सिखों ने अपना संघ बना रखा है, उनके अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं। जो अपोनेंट लोग हैं जिन्होंने सारे अधिकार ले रखे हैं, उन्होंने भी संघ बना रखा है, उनके सारे अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं। जो क्रिश्चियन लोग हैं उन्होंने भी संघ बना रखा है, उनके अधिकार उनके घर पहुंच जाते हैं। जाटों की कोई, कोई जातों का, जाटों का कोई मत नहीं है, पर उन्होंने अपने जाट नाम से समुदाय से संघ बना रखा है, वो खूब फाइट करते हैं, अपने अधिकार ले लेते हैं हरियाणा के अंदर, पंजाब के अंदर। तो ये सारी चीज़ें हमें समझ में आ गई कि भाई सारे तालों की जो चाबी है वो सिर्फ एक है, और वो है इकट्ठे होने की, और कोई ताला चाबी काम नहीं करता। अगर हमने जीतना है और जिद्द हमारी जीतने की है और हमको आगे बढ़ना है और हमको फिर दोबारा से अपनी सभ्यता को और अपनी कल्चर को, अपनी नागरिकता को, अपने संस्कार को, अपनी संस्कृति को दोबारा से बढ़ा के रखना है और जीवित रखना है, क्योंकि ये दुनिया की सबसे बड़ी जीवित सभ्यता है हमारी समणों की, समण सभ्यता सबसे बड़ी सभ्यता है। तो हमको सिर्फ वही काम करना पड़ेगा जो बुद्ध ने कहा, संघं शरणं गच्छामि, संघ की शरण में जाता हूँ। या जो डॉक्टर Ambedkar ने कहा ऑर्गेनाइज, यानी कि संगठित रहो, एक साथ रहो। या जो संतों ने कहा कि संगति करो, साथ साथ रहो, एक साथ रहो। या जो गुरु नानक ने कहा कि एक ओंकार, यानी कि एक ही आकार में रहना है। एक ओंकार का मतलब है एक आकार में रहना है, एक साथ रहना है। या जो जानवर अपनी जान बचाते हैं एक साथ रहकर, या जो हमारे बूढ़े माँ बाप जब मरते हैं तो एक ही बात कह के जाते हैं कि भैया करना कुछ भी पर रहना साथ साथ, वही साथ साथ, वही संग संग, वही संघ, वो सब एक ही बात है, चाहे साथ है, चाहे संग है या संघ है, इससे बाहर नहीं जाना है। इसके अंदर जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आना है, और जितनी जल्दी इसके अंदर आएंगे, औरों को लेके आएंगे, जीतने की गारंटी पूरी। और अगर नहीं आते संघ में और अलग अलग रहते हैं तो मरने की गारंटी भी पूरी। दोनों गारंटियां हैं। हम मर इसलिए रहे हैं क्योंकि अलग अलग हैं, हम बचे इसलिए क्योंकि हम इकट्ठे थे। अब वो समय चल रहा है कि हमको इकट्ठे होकर बचना है या अलग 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 रह के मरना है। इस बार हम पूरी तरह से साफ हो जाएंगे अगर हम अलग अलग रहे, क्योंकि पहले जब हम अलग अलग थे उस समय हमारी ज़रूरत थी, क्योंकि सारा काम व्यक्ति करते थे। इसलिए चाहे मसाज का काम हो, चाहे खेती का हो, चाहे मजदूरी का हो, चाहे इंडस्ट्री का हो, चाहे फैक्ट्री का हो, चाहे पढ़ाने के लिए टीचर हो, चाहे प्रोफेसर हो, चाहे चाहे कहीं रिक्शा चलाने वाला है, चाहे कार चलाने वाला है, चाहे जहाज़ चलाने वाला है, चाहे इंडस्ट्री है, चाहे कैमरा चलाने वाला है, हर समय हर जगह मनुष्य की आवश्यकता पड़ती थी। पर अब समय बदल गया है, अब मशीनें आ गई हैं। इस बार अगर हम इकट्ठे नहीं हुए तो सारा काम मशीनें करेंगी, हमारी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और जिस कौम की, जिस समुदाय की, जिस सभ्यता की कहीं काम की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसको ख़त्म कर दिया जाता है। और ख़त्म करने के जो तरीके हैं वो इनडायरेक्ट होते हैं। उनकी दवा बंद कर दो, हॉस्पिटल महंगा कर दो, बीमारी से मर जाएंगे। उनको काम मत दो, भुखमरी से मर जा जाएंगे। उनको इज्जत मत दो, उनकी बेइज्जती करो, अपमान से मर जाएंगे। उनको भूखा रखो, वो चोरी करेंगे, जेल में जाएंगे, मर जाएंगे या भूखे मर जाएंगे। ये इनडायरेक्ट तरीके होते हैं किलिंग के। इससे करोड़ों लोग मारे जाते हैं, करोड़ों, और किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं आता। आप जाओ किसी हॉस्पिटल में जाके कहते रहो कि मेरा बच्चा बीमार है, भैया इसका इलाज करो, इलाज करो, वो तो कह देगा आपसे चार लाख रुपए जमा कराओ। अब काम आपके पास है नहीं, नौकरी आपके पास है नहीं, चार लाख रुपए कहाँ से लाओगे? एक बार घर बेच दोगे दोबारा कैसे करोगे? तो आपका मरना तय है, और घर बेच दोगे तो फिर सबका मरना तय है। इसलिए ये चीज़ें इनडायरेक्ट चलती हैं, डायरेक्ट नहीं चलती हैं। पर इन सब का इलाज है, और वही इलाज है जो पहले किया था। बस इकट्ठे हो जाओ। अगर इकट्ठे हो जाओगे तो बच जाओगे, फिर हर चीज़ आपकी हो जाएगी। और इकट्ठे नहीं होगे तो इस बार नहीं बचोगे, <laughs> इस बार मारे जाओगे, जड़ से साफ हो जाओगे। नाम लेवा भी नहीं होगा कोई समण का, समण संगति का, बुद्ध का, जो साहू जी हैं उनका, या छत्रपति शिवाजी महाराज का, या इनका, क्योंकि अब पृथ्वी पे ज़्यादा लोगों की आवश्यकता नहीं है। और जब ज़्यादा लोगों की आवश्यकता नहीं है तो वही मारे जाएंगे जो सबसे नीचे के पायदान पे हैं, जिनके पास ना एजुकेशन है, ना जिनके पास पैसा है, ना जिनके पास में कोई स्किल है, ना जिनके पास में पढ़ाई है, ना जिनके पास में सेहत है, ना जो कुछ जानते हैं, और और जिनको पहले से नीचे स्थान पर धकेला हुआ है, सबसे पहले वही मारे जाएंगे, सबसे ज़्यादा वही मारे जाएंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके बच्चों की और आपकी हत्या हो जाएगी। इसलिए जिद्द है जुड़ने की, जिद्द है बचने की। जुड़ेंगे तो बचेंगे और नहीं जुड़ेंगे तो मारे जाएंगे। मेरे इस वक्तव्य में अगर किसी को कोई परेशानी हुई हो, किसी को कुछ ख़राब लगा हो, तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे।